हाय फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम देखने वाले हैं विज़न प्लस एआई का यूज़ करके कैसे हम एक बड़ा यूज़ को केस जो है उसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आज हम करने क्या वाले हैं। लेट सपोज कि हमारे पास कोई एक इमेज है, राइट। उस इमेज से हम क्या करना चाहते हैं, जो पूरा डिस्क्रिप्शन है उसे ऑटोमेटिक जनरेट करना चाहते हैं। लेट सपोज कि मेरे पास इमेज है, राइट। उस इमेज को जैसे मैंने अपलोड किया और सबमिट पे क्लिक किया, वो अपने आप उसके बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन दे दे। तो इसके लिए हमारे पास दो चीज़ें लगने वाली है। पहला तो है मशीन विज़न, राइट। तो मशीन विज़न के लिए हम जो यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वो है एज्योर कंप्यूटर विज़न, राइट। उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, जो भी इसने एनालाइज किया है उसको हम सेंड करेंगे हमारे ChatGPT, जो कि GenerativeAI का एक टूल है। और ChatGPT क्या करेगा, उससे अपना पूरा का पूरा जो डिस्क्रिप्शन है वो हमें दे देगा। तो देख लेते हैं इसके अंदर टेक स्टैक्स क्या क्या यूज़ होने वाले हैं। पहला तो है कंप्यूटर विज़न आपका यूज़ होने वाला। तो यहाँ पे जो हम कंप्यूटर विज़न यूज़ करने वाले हैं वो एज्योर कंप्यूटर विज़न करने वाले हैं, जो कि एआई सर्च सर्विस है अपने एज्योर की। और सेकंड जो है ChatGPT, और तीसरा जो है पाइथन जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो हम यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कंप्यूटर विज़न के लिए हमें कैसे क्रिएट करना है और क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलते हैं हम हमारे एज्योर पोर्टल के ऊपर। तो ये हम आ गए हैं हमारे एज्योर पोर्टल के ऊपर। यहाँ पे आप सर्च करेंगे AIResearch, right. AIResearch जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके के एआई सर्च सर्विसेज दिखेगी, custom vision, face API, computer vision. तो अभी के लिए हमारा जो यहाँ पे यूज़ होने वाला है वो होने वाला है कंप्यूटर विज़न। तो आपको चलना है कंप्यूटर विज़न के अंदर, और मैंने यहाँ पे एक पहले से ही बना रखा है, मगर हाँ अगर आप चाहे तो यहाँ पे पहले क्रिएट पे क्लिक कीजिए, राइट। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपने रिसोर्स ग्रुप का नेम दे देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्राइसिंग टीयर जो है हमारे इधर स्टैंड है एस वन है, मगर हाँ आप अगर फ्री में यूज़ करना चाहते हैं तो एफ ज़ीरो जो यहाँ लिखा हुआ है उसको यूज़ कीजिएगा। और इसके बाद हमें कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं हमारे नेटवर्किंग पार्ट के अंदर। और यहाँ जाएंगे हम नेटवर्किंग, यहाँ पे आपको कुछ चेंज नहीं करना है, आइडेंटिटी के अंदर कुछ चेंज नहीं करना है, टैग्स एज इट इज़ रहने दीजिएगा और रिव्यू में चल के क्रिएट कर लीजिएगा, राइट। मैंने एक पहले से ही क्रिएट कर रखा है, तो इसके अंदर मैं चलता हूँ। तो जैसे ही आपका ये क्रिएट हो जाए तो आपको इसके अंदर चलना है और आप यहाँ पे देखेंगे कंप्यूटर विज़न नाम से मेरी ये क्रिएट हो चुका है। तो सबसे पहला चीज़ है आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है इसका एंड पॉइंट, एंड पॉइंट को कॉपी कर लेना है। और सेकंड है यहाँ पे आप जैसे कीज़ के अंदर आएंगे, कीज़ के अंदर आपको कीज़ दिखेगी, तो आप यहाँ पे शो कीज़ और यहाँ से कॉपी करके इसे रख लीजिएगा। तो एज्योर के ऊपर अगर मशीन लर्निंग की बात करी जाए, जहाँ पे ओ सॉरी मशीन विज़न की जहाँ बात करी जाए, तो वहाँ पे अभी के लिए हमें बस इतनी ही चीज़ें चाहिए। क्या क्या चीज़ें, एंड पॉइंट और कीज़। अब जैसे ही ये हो जाता है तो फिर चलते हैं हम हमारे ChatGPT के ऊपर। और ChatGPT के ऊपर मैंने आपको पहले भी बता रखा है कैसे हम एपीआई की को लेते हैं, और एक और बार देख लेते हैं कैसे हम हमारे एपीआई की को लेते हैं।
तो अगर आप एपीआई की लेना चाहते हैं ChatGPT की तो आपको जाना है platform dot open A I dot com के ऊपर। और जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे आपको यहाँ पे सेटिंग्स दिखेगा, सेटिंग्स के अंदर आपको जाना है। और अगर आप एपीआई की देख रहे हैं तो एपीआई की के अंदर जाइएगा। मैंने यहाँ पे पहले से ही एक एपीआई की बना रखी है, तो अगर आप नया अगर बना रहे हैं तो यहाँ पे आप क्रिएट न्यू सीक्रेट की कीजिएगा। और यहाँ पे आप आइए सेटिंग के अंदर, बिलिंग के अंदर आइए। अगर आपका अकाउंट तीन महीने से पुराना है तो आपको ये फाइव डॉलर क्रेडिट नहीं मिलेगा, राइट। और अगर आप उसके बाद यूज़ मतलब अभी नया नया बनाया है तो कोशिश कीजिएगा कि नई मेल आईडी से आप इस तो कोशिश कीजिएगा कि आप नई मेल आईडी से ही अपने अकाउंट को बनाएं। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि मेरे इसमें अभी four point four nine two credit है। तो यहाँ से आपको एपीआई की ले लेनी है। और एपीआई की जब भी आप बनाएं तो क्या करना है, सीक्रेट की को हमेशा कॉपी करके कहीं पे सेव करके रख लीजिएगा। तो ये तो हो गया सेकंड पार्ट हमारा ChatGPT का। अब चलते हैं सीधे प्रोग्रामिंग वाले पार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे मैं सिंपल नोटपैड का ही यूज़ कर रहा हूँ, जैसे कि हमने हमारी पिछली वीडियोस के अंदर भी किया था। वो इसलिए ताकि जो भी नया बंदा है तो उसको ज़्यादा वो ज़्यादा रश फील ना करे कि हम कैसे ये चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि सबलाइम बोलो या वी एस आई एडिटर बोलो, वहाँ पे अपने आप फंक्शंस आ जाते हैं, तो उसमें लगता है कि हाँ ये कुछ ज़्यादा फास्ट चल रहा है। तो अभी के लिए हम करते हैं शुरू यहाँ से। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो लाइब्रेरीज़ जो कॉमनली होने वाली है आपकी ओपन ए आई की होने वाली है, और Azure cognitive service dot vision, cognitive service का नाम चेंज करके अब इन्होंने ए आई सर्विस कर दिया है, तो ये यूज़ करना है हमें। कंप्यूटर विजन क्लाइंट, तो और ये पूरा का पूरा कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे दूंगा, आप मेरे गिटहब रिपोजिटरी से भी ये सब ले सकते हैं, राइट। उसके बाद आपको कॉग्निटिव सर्विसेज और कॉग्निटिव सर्विसेज को कैसे हम यहाँ पे ऑथेंटिकेट कराते हैं, ये इन लाइब्रेरी की आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है। तो सेव कर लेता हूँ मैं इसे। तो यहाँ पे हम एक फ़ोल्डर बना लेते हैं, आ, या यहाँ पे ही हम इसे सेव कर लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं विजन पिक्चर, राइट, और डॉट पी वाई सी से सेव कर लेते हैं। तो आप देखेंगे जैसे ही आप सेव करेंगे तो इनके कलर भी चेंज हो जाएंगे। अब सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, राइट, सब्सक्रिप्शन आईडी चाहिए होगी, सब्सक्रिप्शन की। तो सब्सक्रिप्शन की वही की है जो मैंने आपको बताया था कि हमें कहाँ से लेनी है, हमारे कंप्यूटर विजन वाले सर्विस से, इससे पहले जो हमने बात करी थी। उसके बाद आपको चाहिए एंड पॉइंट, एंड पॉइंट भी कहाँ से मिलेगी, हमारा एज्योर पोर्टल के ऊपर, राइट। ये काम तो हो गया आपके एज्योर वाला पार्ट। अब आपको ले लेनी है एपीआई की। जो सेकंड पार्ट था हमारा किसका था, ओपन एआई का, तो ओपन एआई की आपको यहाँ पे एपीआई की ले लेनी है। और इसको हम कैसे लिखते हैं, हम्म, एक variable open AI dot API key underscore API key is equals to जो भी हम यहाँ पे एपीआई की देंगे वो इसके अंदर हम असाइन कर देंगे, राइट। ये दो काम थे ऑथेंटिकेशन के जो हमने सक्सेसफुली कर लिए हैं। अब हमें जो काम करना है वो ये है कि हमने जो भी हमारा सबसे पहले हमारे पास क्या है, एक इमेज है, राइट। उस इमेज को हमें क्या करना है, विजुअलाइज कराना है, मतलब कि विजन करवाना है, और विजन करके जो कुछ भी आता है उससे हमें जनरेट कराना है। बस हमेशा कुछ भी आपको टास्क मिले तो उसे ब्रेक और ब्रेक करते जाइएगा ताकि वो आपके लिए बहुत ईजी हो जाता है, राइट। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पहले क्रेडेंशियल वाली चीज़ जो है उसको यहाँ पे ले लेते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे क्रेडेंशियल्स, और क्रेडेंशियल्स के अंदर मैं डाल देता हूँ कॉग्निटिव एज इट इज़, जो भी चीज़ मैं यहाँ लिख रहा हूँ उसे ही यूज़ कीजिएगा, और हो सकता है इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस भी हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका क्रेडेंशियल्स वाला आ गया, और अगर आप वी एस कोड यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये एज इट इज़ दिखाई देगा। तो यहाँ पे मैं सब्सक्रिप्शन और सब्सक्रिप्शन की जो हमने ऊपर लिखा था उसी को ही यूज़ करने वाला हूँ। ओके, यहाँ पे स्पेस आ गया था तो इस सब्सक्रिप्शन की को ही हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं, राइट। ये तो पहला हो गया। और सेकंड हमें जो लेना है कंप्यूटर विजन क्लाइंट वाला, तो उसके लिए हम एक फिर बना लेते हैं एक variable computer vision underscore client, और इसको हमें किसके साथ अटैच करना है, हमारे कंप्यूटर विजन के साथ। तो कंप्यूटर विजन क्लाइंट, और यहाँ पे आके आप देखेंगे तो यहाँ हमें देना है एंड पॉइंट। एंड पॉइंट कहाँ से लेंगे, एज्योर पोर्टल के ऊपर से, और यहाँ पे हम पूरे क्रेडेंशियल्स मतलब कि हमारी जो भी की होगी उसको यहाँ पे डाल लेते हैं, राइट। ये वाला हमारा काम हो गया। अब हमें क्या चाहिए, एक इमेज चाहिए, तो उसके लिए हमें यहाँ क्या चाहिए, इमेज अंडरस्कोर पाथ ले लेते हैं, और यहाँ पे मैं अपनी इमेज डाल दूंगा। अब हमें क्या काम करवाना है, विजन वाला। तो करते हैं विजन वाला बोलिए, फाइल वाला बोलिए, तो कौन सा फंक्शन यूज़ होता है, मोस्टली ओपन ही हम यूज़ करते हैं। और यहाँ पे हमें क्या करना है, इमेज पाथ, इमेज पाथ को एज इट इज़ दे देते हैं, कॉमा आर बी, राइट। ये वाली चीज़ हमने पहले भी कर रखी है, और अगर आप मेरे पुराने प्रोजेक्ट्स भी देखेंगे तो उनमें भी हमने इन चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से डिटेलिंग से बात कर रखी है, और सारे के सारे हम जो भी यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं उन्हें यूज़ कर रखा है, राइट। तो क्या करना है, सबसे पहले तो हमें ओपन कर लेना है एस इमेज फाइल नाम से मैं इधर ओपन कर लेता हूँ। अब हमें क्या करना है, इमेज का एनालिसिस। तो इमेज एनालिसिस के लिए हमारे पास होता है यहाँ पे, चलते हैं यहाँ पे इमेज अंडरस्कोर एनालिसिस, मैं यहाँ पे एक लेता हूँ और यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट तरीके के फंक्शन है। तो यहाँ पे हम लेते हैं सबसे पहले कंप्यूटर विजन क्लाइंट वाला, right, vision client dot analysis. Okay, ये अभी हम नोटपैड यूज़ कर रहे हैं तो वो सारी चीज़ें नहीं आएगी, मगर हाँ अगर आप दूसरा कोई एडिटर यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। एंड स्ट्रीम, और यहाँ से हम शुरू कर लेते हैं हमारा ब्रैकेट, राइट। अब हमें अंदर क्या वैल्यू चाहिए, हमें हमारी जो इमेज है, image equals to image file, right. जो इमेज होगी इक्वल्स टू हमारी इमेज अंडरस्कोर फाइल, और अंदर चलेंगे इसके तो मुझे क्या चाहिए उसके visuals, visual underscore features, okay features, और इसके अंदर भी मुझे फीचर टाइप जो चाहिए उसका डिस्क्रिप्शन चाहिए कि मेरी जो इमेज है उसका डिस्क्रिप्शन क्या है। तो इसको करते हैं इधर और चलते हैं visual feature types dot okay description, right. इतना हमारा यहाँ तक काम हो गया। अब ImageDescription के अंदर हम ले लेते हैं गेट द ImageDescription. अब ImageDescription हम कैसे लेंगे, चलते हैं यहाँ पे नीचे और ImageDescription मतलब जो भी इमेज इसने देखी है उसका स्मॉल सा एक डिस्क्रिप्शन दे देगा ये। तो इसके लिए है image analysis dot description dot captions, okay captions, और ले लेते हैं ज़ीरो डॉट टेक्स्ट, राइट। इसका जो इमेज का डिस्क्रिप्शन होगा, सबसे पहले तो ये स्मॉल सा डिस्क्रिप्शन ये खुद ही लिख के देगा हमें, राइट। तो इधर ले लेते हैं हम कस्टम डिस्क्रिप्शन लिख के, यहाँ पे इसने क्या देखा है वो तो बताएगा, राइट, वो बताएगा और उसके बाद ये सेंड करेगा हमारे किसको, ओपन एआई को। तो कस्टम एआई, और यहाँ पे हम एक लगा लेते हैं और यहाँ से करते हैं शुरू, दिस इमेज इज अबाउट, और अबाउट के अंदर हमें डाल देना है जो भी हमारा वहाँ पे ImageDescription था, राइट। तो उसको हम किसके अंदर डालते हैं, ब्रेसिस के अंदर डॉट ImageDescription. चलो इतना काम तो हमारा हो गया और इसको एक बार जो रन करके देख लेते हैं कि ये हमारा वर्क कर भी रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मैं सब्सक्रिप्शन की एंड पॉइंट और मेरी एपीआई की जो है ये पहले मैं डाल देता हूँ और उसके बाद हम सीधे चलते हैं सीएमडी के ऊपर। मैंने अपनी कीज़ ये सारी डाल दी है, तो करता हूँ यहाँ एल एस, और हमने कौन सा बनाया था अभी यहाँ पे vision underscore picture dot P Y, तो इसे रन करके देखते हैं। ओके पाइथन और विजन अंडरस्कोर पिक्चर।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास एक एरर आ रही है। ये कौन सा है, लाइन नंबर 22 के ऊपर, और ये आ रही है हमारे किसके ऊपर, आरबी के ऊपर। तो सबसे पहले तो मैं अपने जो ए पी आई की ये सब है उसको एक तरीके से ऊपर कर देता हूँ और उसके बाद हम आगे चलते हैं। हमने यहाँ पे अभी तक हमारा इमेज का पाथ नहीं दिया है, राइट। तो हमें यहाँ पे इमेज के पाथ के अंदर हमें हमारी इमेज डालनी पड़ेगी। तो इसी फोल्डर पे मेरी एक इमेज पड़ी हुई है, तो हम सी एम डी में भी देख सकते हैं, D M dot J P G ये वाली मैं ले लेता हूँ, या बनाना डॉट जे पी जी ले लेते हैं। इसको मैं कॉपी करता हूँ और चलते हैं यहाँ पे और पेस्ट कर लेते हैं, करते हैं सेव और रन। तो यहाँ पे आ रहा है विथ ओपन, ये हमारा ओपन हो चुका है और अभी भी हमारे पास क्या आ रहा है, कस्टम डिस्क्रिप्शन नहीं आ रहा है, राइट। ओके, तो अभी तक हमने क्या शायद, ओके हाँ, तो आप यहाँ देखेंगे तो अभी तक हमने इसे प्रिंट नहीं कराया है इस वैल्यूज़ को, तो हमें प्रिंट करानी पड़ेगी हमारे इस डिस्क्रिप्शन को। तो चलते हैं यहाँ पे और करा लेते हैं इसे भी प्रिंट। तो प्रिंट कराने के लिए सिंपल लिखना है आपको प्रिंट फंक्शन, प्रिंट के अंदर चलना है, प्रिंट के अंदर आपको क्या देना है, कस्टम डिस्क्रिप्शन, कस्टम डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे हम कॉमा लगा के लगा देते हैं हमारा जो भी हमने ऊपर से गेट हो रहा है। चलते हैं फिर से सीएमडी में और चला के देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास कस्टम डिस्क्रिप्शन आ गया, ये है this image is about bunch of bananas, right. तो ये बनाना की इमेज ही है और चल के देख लेते हैं फोल्डर के ऊपर भी। तो कंप्यूटर विजन के अंदर जाएंगे तो ये देख सकते हैं आप, ये बंच ऑफ बनानास ही है, राइट। तो अभी तक के लिए हमारा जो कंप्यूटर विजन वाला काम था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हमें जो काम करवाना है वो कौन सा है, प्रॉम्प्ट वाला काम। प्रॉम्प्ट वाला काम बोले तो जैसे कि हमारा हो गया पूरा का पूरा, अब हमें जनरेट कराना है। तो प्रिंट तक हमने पूरा काम कर लिया है। अब चलते हैं हम हमारे ओपन एआई के पार्ट पे, जहाँ पे हम प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग करेंगे। यहाँ तक ये हो गया। अब हमें क्या करवाना है, जनरेट। तो जनरेट के लिए आपको पता है यहाँ पे हमें क्या करना होता है, प्रॉम्प्ट, राइट। प्रॉम्प्ट के अंदर चलना है, एफ करना है, फिर यहाँ करना है generate even for a given description, है ना, राइट। तो generate description for the given image, और इसको कॉलन लगा के ब्रेसेस लगा के हमारा जो कस्टम डिस्क्रिप्शन है मैं इसको इसके अंदर ही डाल देता हूँ, राइट। ये तो हो गया, मैंने प्रॉम्प्ट लिख दिया। और प्रॉम्प्ट के अंदर अब हमें कैसे रेस्पॉन्स लेना होता है, तो चलना है वहाँ पे फिर से नेक्स्ट लाइन पे चलते हैं। रेस्पॉन्स लेना होता है, रेस्पॉन्स कैसे लेते हैं, ओपन ए आई, और इसी के अंदर ही हम सारी चीज़ें डिक्लेयर कर देंगे, कौन सा इंजन, कौन सा हम या कौन सी फ्रिक्वेंसी हम यहाँ पे यूज़ करने वाले, कौन सा टेम्परेचर हम यहाँ पे यूज़ करने वाले, राइट। क्रिएट, और क्रिएट के बाद यहाँ पे आपको अपना ब्रैकेट स्टार्ट कर लेना है, और ब्रैकेट स्टार्ट के बाद आपको ये पूछेगा कि आपको इंजन कौन सा यूज़ करना है। तो आते हैं इंजन पे, तो इंजन आप कहीं पे द विंसी देखेंगे और टेक्स्ट द विंसी भी देख सकते हैं, मगर हाँ अभी के लिए जो चल रहा है बाकी सारे डेप्रिशिएटेड हो चुके हैं। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं इसे 3.5, और जो अभी के लिए चल रहा है वो है टर्बो इंस्ट्रक्ट, राइट। ये हो गया हमारा। और प्रॉम्प्ट के अंदर प्रॉम्प्ट ही डाल देते हैं, प्रॉम्प्ट के अंदर हमारे पास आएगा प्रॉम्प्ट आ जाएगा, और उसके बाद हमें मैक्स टोकन लेके चल लेते हैं, राइट। मैक्स टोकन मेरे पास कितना आना चाहिए, 200 वर्ड का, राइट। तो लिमिट ऑफ द डिस्क्रिप्शन होगा, राइट, कि ये 200 वर्ड तक लिखना है या कहाँ तक लिखना है, वो आपको यहाँ पे इसने डिटेल में दे रखा है। ये हो गया हमारा रेस्पॉन्स का काम। रेस्पॉन्स के बाद हमें क्या चाहिए, डिस्क्रिप्शन, राइट। जो भी हमारे पास आ रहा है उसको एज इट इज़ हमें यहाँ पे रेस्पॉन्स के अंदर इसे ले लेते हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर ले लेते हैं। डाला इधर रेस्पॉन्स डॉट चॉइसेस, और चॉइसेस के अंदर वही एज इट इज़ जो ऊपर हमने किया कर रखा है, इसको लेना है हमें zero dot text dot strip, dot text dot strip, और ये आ जाएगा एक फंक्शन के अंदर। इतना काम हो गया। अब हमें क्या करवा लेना है, प्रिंट करा लेनी है जो भी हमारे पास डिस्क्रिप्शन आ रहा है। तो इसी डिस्क्रिप्शन को मैं यहाँ पे अंदर प्रिंट करा लेता हूँ, और ऊपर वाला जो है इसको अभी के लिए कमेंट कर देते हैं। करता हूँ इसे सेव और चला के देखते हैं कि ये हमारा रन कर रहा है या नहीं। ओके, तो प्रॉम्प्ट के अंदर हमारे यहाँ पे एरर आ रही है, तो चलते हैं यहाँ पे क्या एरर आ रही है। ओके, तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कॉमा की एरर ही है बस, राइट। हाँ, और इसके अलावा और तो कुछ एरर दिख नहीं रही है। तो चलते हैं वापस फिर से इसे रन करते हैं। ओके, मैक्स टोकन के यहाँ पे भी हमें एरर दिख रही है, मैक्स टोकन यहाँ पे भी हमने ये लगा दिया। चलते हैं और फिर से इसे रन करते हैं। तो जो भी हमने इमेज डाली है उसके बारे में हमें यहाँ पे क्या मिलना चाहिए, रेस्पॉन्स।
तो अभी आप देख सकते हैं लाइन नंबर 62 के अंदर मेरी एरर आ रही है और वो है रेस्पॉन्स वाले पार्ट के अंदर। तो चलते हैं और देखते हैं क्या दिक्कत आ रही है यहाँ पे। ओके, कंप्लीट नहीं, यहाँ पे कंप्लीशन आएगा। अब मोस्टली कभी भी नोटपैड के अंदर आप लिखते हैं कोड तो ये छोटी मोटी एरर है, आती रहती है। और कहीं पे भी आप दूसरे स्टूडियो के अंदर लिखेंगे, दूसरे आईडी के अंदर लिखेंगे तो ये जनरली ऐसी मिस्टेक्स नहीं होती है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप मैक्स टोकन जो है यहाँ पे 200 जो हमने दे रखा है। ओके ओके, मैक्स टोकन नहीं होता है यहाँ पे, मैक्स टोकन्स। चलते हैं वापस फिर से रन करते हैं। अब देखते हैं क्या आता है हमारे पास। तो आप देख सकते हैं this is a vibrant and colourful picture a bunch of perfectly ripped banana creating a sense of freshness. तो जो भी हमने इमेज दी है उस इमेज से हमने अभी तक क्या कर दिया है, पूरा का पूरा एक डिस्क्रिप्शन यहाँ पे जनरेट कर लिया है जो कि मैक्स टू मैक्स 200 वर्ड का टोकन हो सकता है। तो वही एज इट इज़ हमने यहाँ पे जनरेट कर लिया। अब आप चाहे तो दूसरी इमेजेस और इन सबको यूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं फिर से पीपीटी में और समझाता हूँ मैं इसका यूज़ केस आपको। तो इसका जो सबसे बड़ा यूज़ केस है वो है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के ऊपर। और ई कॉमर्स छोड़िए, अगर आप कहीं पे भी कुछ भी काम कर रहे हैं वहाँ पे ये बहुत यूज़फुल हो सकता है। और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जो है इसके डायरेक्ट क्लाइंट्स हो सकते हैं, जैसे कि वहाँ पे वो लोग इमेज ये सब लिख लेते हैं, राइट, इमेज विमेज डाल दिया और उसके बाद मुझे क्या चाहिए, उसका पूरा डिस्क्रिप्शन चाहिए होता है। और इसको आप बिल्कुल वेल मैनर्ड के अंदर अगर लिखेंगे, टेम्परेचर देंगे, यहाँ पे फ्रिक्वेंसी देंगे, तो ये इतना अच्छा आपको एसईओ बेस्ड डिस्क्रिप्शन देगा जो कि आप यूज़ कर सकते हैं सीधे अपने ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के ऊपर, राइट। तो ये था आज का यूज़ केस। और अगर आपके दिमाग में कोई एक नया यूज़ केस है या कुछ आपके दिमाग में कुछ क्रिएटिव है कि ये हम कैसे करेंगे, या आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। और इस पूरे का डिस्क्रिप्शन में मैं आपको कोड का लिंक दे दूंगा, तो आप सबसे पहले जाइए इस पूरे यूज़ केस को एक बार यूज़ कीजिए और अपने रिज्यूम में ऐड करके अपने रिज्यूम की वैल्यू बढ़ाइए। एंड आज के लिए बस इतना ही, एंड थैंक्स फॉर।